Disclaimer, इस वीडियो में बताई जाने वाली बातें पूरी तरह से internet रिसर्च पर आधारित हैं। आप प्लीज़ इस वीडियो को देखने के बाद बिल्कुल भी इसे प्रेरित मत हो, क्योंकि ये पूरी तरह से गैरकानूनी काम है और दर्शक कृपया अपने विवेक से काम लें। सोचकर देखिए, एक रात आपको नींद नहीं आ रही हो और तभी आप करवटें वगैरह बदलते हैं, पर फिर भी नींद नहीं आती और फिर आप अपना लैपटॉप या फिर कंप्यूटर वगैरह ऑन करते हैं और उस पर ऐसे ही internet सर्फ करने लग जाते हैं। लेकिन देखते ही देखते आप एक ऐसे फॉरम पर घुस जाते हैं जिसकी हेडिंग कुछ ऐसी होती है, do you like the red rooms. अब ये Red Rooms क्या हैं? यकीन मानिए आपको इन फॉरम्स के ऊपर नहीं जाना चाहिए था। अब हमारे दिमाग की दिक्कत क्या है कि जहां हमें नहीं जाना होता वहां हम बहुत खुश होकर अंदर घुस जाते हैं और तभी आप उस फॉरम पर क्लिक कर देते हैं और तभी आपके सामने एक लिस्ट आ जाएगी नामों की, और ये नाम उन लोगों के हैं जो एक्चुअल में Red Rooms के अंदर जाकर आए हैं। जी हाँ, आप उस लिस्ट को स्क्रॉल करते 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 नीचे जाएंगे और नीचे आपको एक मैसेज लिखा हुआ दिखाई देगा, और वो ये कि जो लोग असलियत में Red room के अंदर गए वो आज सारे मारे जा चुके हैं। बेशक ये मैसेज देखते ही हमारी हालत तो पतली हो जाएगी और हम तुरंत अपने लैपटॉप को बंद करेंगे, अपने बेड पर जाएंगे, अपनी चादर उठाकर आराम से सो जाएंगे। और अगले दिन, जी हाँ, अगले दिन हमारे दिमाग में वो सब कुछ चल रहा होगा कि यार ये सब क्या था रात को जो मैंने देखा, और तभी आप गूगल पर Red Rooms को लिखकर सर्च ज़रूर करेंगे और यहाँ आपको गूगल बहुत सारे नकली नकली रिजल्ट्स दिखाएगा। जी हाँ, यकीन मानिए नकली क्यों है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, पर जो असली Red room होता है उसको देखने के लिए बहुत सारा पैसा लगाया जाता है। जी हाँ, यहीं से शुरू होता है काली दुनिया यानी कि dark web का सफ़र। लोग क्रिप्टो करेंसी से डार्क रूम के ऑनर्स को पैसा देते हैं और वो क्यों देते हैं, क्या करते हैं, आगे मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं। आप प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक they दें, साथ ही कमेंट्स में पिक में लिख दें ताकि कल की वीडियो में मैं आपको शाउट आउट दे दूं। जी हाँ, लोग क्रिप्टो करेंसी से dark web में पैसा डालकर Red Rooms वगैरह में घुस जाते हैं और यहीं से शुरू होता है एक बहुत गंदा खेल। टोर ब्राउजर ही एकमात्र तरीका है dark web में घुसने का और वहां घुसकर इन Red Rooms को एक्सप्लोर करने का। और जैसे ही लोग Red Rooms में ज्वाइन हो जाते हैं तभी उनके सामने एक लाइव स्ट्रीमिंग वीडियो को स्टार्ट कर दिया जाता है। मतलब कि एक लाइव स्ट्रीम शुरू हो जाती है, जैसे हम आमतौर पर अपनी फेसबुक या फिर यूट्यूब वगैरह पर लाइव वीडियो देखते हैं, वैसे ही एक लाइव वीडियो शुरू हो जाती है। इस वीडियो में एक लाल रंग का कमरा, मतलब कि उसकी जो दीवारें होती हैं वो सब लाल होती हैं, वहाँ लाइटें लगी होती हैं वो लाल होती हैं, वो सब दिखाया जाता है। और इस कमरे के बीच में एक कुर्सी रखी होती है और तभी यहाँ पर एक काउंटडाउन चालू हो जाता है। जी हाँ, इस वीडियो को देखने वाले लोगों को तकरीबन तीन मिनटों का इंतज़ार करना पड़ता है। वो काउंटडाउन तीन मिनटों में ख़त्म होता है और जैसे ही ये तीन मिनट पूरे होते हैं तभी वहाँ का घिनौना खेल सामने आता है। मैं आपको पहले ही बता दूं कि आप dark web पर कभी जाने की भी कोशिश ना करें, ये बहुत ख़तरनाक होता है और इससे आपकी जान को भी खतरा हो सकता है।
दूसरी बात, Red Rooms के रिगार्डिंग मैं आपको कुछ भी यहाँ पर विजुअल्स वगैरह नहीं दिखा सकता यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस की वजह से। अगर आपको देखनी है तो मैंने मेरे Instagram पर स्टोरी लगा दी है, आप वहाँ जाकर उसे ज़रूर देख लें और साथ ही मुझे वहाँ फॉलो भी ज़रूर कर लेना। लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आईडी ये भी आ गई होगी। वो तीन मिनट पूरे होते ही एक हाथ पैर बांधे हुए व्यक्ति को, जी हाँ उसके हाथ ऐसे कुछ बंधे होते हैं, मुंह पर टेप लगी होती है, उसको पकड़ कर घसीट कर लेकर आया जाता है उस Red room के अंदर और जो वो कुर्सी रखी होती है उसके ऊपर बीच में बैठा दिया जाता है। और फिर वो जो लोग उसको पकड़ कर लेके आए थे वो पूरे अपने मास्क वगैरह से कवर्ड होते हैं, पूरा शरीर उनका कवर्ड होता है, कुछ भी नहीं दिखता। और फिर जैसे ही वो उसको वहाँ पर बिठाते हैं, वो बेचारा हिल डुल तो सकता नहीं, हाथ पैर बंधे हुए हैं उसके, और वो वहाँ से, वो जो तीन लोग आए थे उसको छोड़ने के लिए, वो वहाँ से कमरे से बाहर निकल जाते हैं। और कमरे से बाहर निकलने के बाद तकरीबन 20 या 30 सेकंड्स में एक बार फिर से वो तीनों लोग सामने आते हुए दिखाई देते हैं। और अब की बार उनके पास थी एक ट्रॉली। जी हाँ, ट्रॉली, वो जो अगर आपने देखा हो एयरपोर्ट पर या फिर नहीं सॉरी प्लेन में, प्लेन में जो खाना वगैरह डाल देते हैं वो पुशकार्ट ट्रॉली होती है, वैसी वैसी कुछ ट्रॉली थी। उस ट्रॉली को वहाँ लेकर आते हैं, लेकिन उस पर बजाय कुछ खाने पीने के सामान के उसके ऊपर रखे होते हैं मौत के औजार। जी हाँ, कुछ तेज़ तर्रार इंस्ट्रूमेंट्स जैसे कि प्लास, पेचकस, कैंची, आरी, चेनसो, ऐसे बहुत खतरनाक हथियार वगैरह उस ट्रॉली के ऊपर रखे होते हैं और उस ट्रॉली को लाकर उस आदमी के सामने खड़ा कर दिया जाता है। बेशक वो आदमी इन सब को देखते ही बहुत ज़ोर से रोने लग जाता है और अपने जीवन की भीख उन लोगों के सामने मांगने लग जाता है। लेकिन यकीन मानिए, Red Rooms को चलाने वाले लोगों से ज़्यादा निर्दयी इंसान मैंने आज तक नहीं देखे। अब आप सोच रहे होंगे कि internet की इस काली दुनिया पर ये सब क्या चल रहा है, कैसे लोगों को torture करने की लाइव स्ट्रीमिंग की जा रही है, तो क्या ये सब लीगल है या नहीं, dark web पर ये सब होता है या नहीं, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। और यहाँ पर वो जो लोग वहाँ खड़े थे, तीन लोग, वो मास्क वाले लोग, वो अब लाइव स्ट्रीम पर आए हुए कमेंट्स को पढ़ने लगते हैं। और ये कमेंट्स होते हैं उन लोगों के जो इस वीडियो को देख रहे हैं। वो कमेंट्स करते हैं कि किस तरह से इस आदमी को, किस औजार से और किस बॉडी के पार्ट पर इस आदमी को torture किया जाए। और जैसे जैसे वो कमेंट्स पढ़ने लगते हैं, वो तीनों खड़े वहाँ लोग उसको वैसे ही torture करना शुरू हो जाते हैं। लेकिन यहाँ एक ट्विस्ट है। जी हाँ, यहाँ पर torture ऐसे ही नहीं किया जाता। यहाँ पर पहले torture करने के तरीकों की वोटिंग की जाती है। जी हाँ, वो वोट करने के लिए लोगों को जो लाइव स्ट्रीम देख रहे होते हैं उनको वोटिंग करने के लिए पैसा देना पड़ता है। और जिस पर सबसे ज़्यादा वोट आए हैं, जिस पर सबसे ज़्यादा पैसा आया है, उस तरीके को वो जो torture करने वाले लोग हैं उस तरीके को उठाते हैं और फिर उसके ऊपर torture करना शुरू कर देते हैं। क्या आप इस बात पर विश्वास करेंगे कि जो torture का तरीका इन लोगों द्वारा बताया जाता है, यानी कि जो व्यूअर्स द्वारा बताया जाता है, उस तरीके पर वो लोग तकरीबन 20 मिनटों तक काम करते हैं। सोचकर देखिए, किसी धारदार हथियार से किसी व्यक्ति को, मासूम व्यक्ति को 20 मिनटों तक गंदी तरह torture किया जाता है। लेकिन अब यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि यही तो असली खेल था Red Rooms का, पर यकीन मानिए असली खेल तो अब शुरू होता है। जी हाँ, असली और घिनौना सच Red Rooms का ये है कि वो लोग जो वहाँ Red Rooms में अंदर खड़े हैं, वो तीन लोग मास्क वाले, वो अब एक डोनेशन का टारगेट रखते हैं। जी हाँ, यानी कि 15 लाख 20 लाख रुपए डोनेट करो, हम कुछ करके दिखाएंगे। और वो कुछ करने का मतलब होता है इस बंदे की मौत। आपने बिल्कुल सही सुना, वो डोनेशन इकट्ठा करते हैं। जो लाइव स्ट्रीम वीडियोज़ को देख रहे होते हैं, हज़ारों लोग होते हैं देखने वाले, उन लोगों से वो डोनेशन इकट्ठा करते हैं कि आप सभी मिलकर 15 लाख रुपए, 10 लाख रुपए जमा करो और तब हम इस व्यक्ति को मार डालेंगे। और जैसे ये टारगेट पूरा होता है और तभी उस व्यक्ति को वो Red room वाले लोग मार डालते हैं। आप सोच कर देखिए किस तरह का घिनौना खेल internet की काली दुनिया पर लाइव स्ट्रीम किया जाता है। यहाँ आपको लग रहा होगा कि dark web पर एक आधा ही Red room मौजूद होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस dark web पर ऐसे बहुत से Red Rooms मौजूद हैं जहां हर रात ये मौत का गंदा खेल खेला जाता है। जी हाँ, ये तो वो सच था Red Rooms का जो बहुत ही कम लोगों को पता है, और ये सच है भी या नहीं ये भी आपको आगे पता चलेगा। और दूसरी बात, अब आपको Red Rooms के बारे में काफ़ी कुछ पता चल चुका है और अब आपको वो पता लगेगा कि अगर आप गूगल पर Red Rooms को लिखेंगे तो आपको वहाँ क्या मिलेगा। जी हाँ, अगर आप गूगल पर Red Rooms को लिखेंगे तो आपको बहुत सारी साइट्स रिजल्ट्स में आएंगी और यकीन मानिए सारी की सारी साइट्स सिर्फ और सिर्फ स्कैम करती हैं, लोगों से पैसा ऐंठती हैं और ये दावा करती हैं कि वो इन लोगों को ऐसी वीडियोस दिखाएंगे, स्ट्रीम करेंगे, लाइव स्ट्रीम करेंगे। और लोग इन साइटों के चक्करों में आ भी जाते हैं, बहकावे में आ जाते हैं और इन स्कैमिंग साइट्स को पैसा दे बैठते हैं, जिसके बाद उन्हें कुछ नहीं मिलता। और यकीन मानिए इसमें कुछ क्या देखना है, इस चीज़ को तुरंत अपनी सरकार को, अपने एरिया की पुलिस को रिपोर्ट करना चाहिए। खैर, अब आपके इस मन में बहुत सारे Red Rooms को लेकर सवाल उठ रहे होंगे, लेकिन अब वो सवाल कम बल्कि डर ज़्यादा बन चुका होगा। चलिए मैं आपको इसके बारे में बहुत कुछ और बताने वाला हूँ, लेकिन मैं आपको ये भी बताऊंगा कि dark web क्या है और ये जो Red room है वो dark web का किस तरह से आज हिस्सा बन चुके हैं। जी हाँ, dark web वो चीज़ है जहाँ पर हमारे आम सर्च इंजन्स जैसे कि याहू या फिर गूगल कभी नहीं जा सकते। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस देखी हैं तो मैंने आपको बताया था कि dark web तकरीबन हमारे internet का पिचानवे प्रतिशत हिस्सा है और बाकी का जो पाँच परसेंट है वो हम आम अपनी ज़िंदगी में चलाते हैं, जैसे कि Facebook, यूट्यूब वगैरह सब कुछ। ये सिर्फ पाँच परसेंट है। अब आपको यहाँ लग रहा होगा कि dark web इतना बड़ा है तो वहाँ पर तो अरबों साइट्स होंगी, क्योंकि ये जो पाँच परसेंट हिस्सा है यहाँ पर ही करोड़ों करोड़ों साइट्स मौजूद हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि मोटे-मोटे तौर पर dark web में सिर्फ 2000 साइट्स मौजूद हैं। जी हाँ, ये 2000 साइटों से मिलकर ही पूरा dark web बना हुआ है। ये बात सुनकर आपको बड़ी हैरानी हुई होगी, लेकिन यकीन मानिए ये 2000 साइटें ही पूरी दुनिया में होने वाले बहुत से काले धंधों के लिए जिम्मेदार हैं। इनके पीछे बैठे लोगों की दिमागी स्थिति कैसी होगी उसका एक एग्जाम्पल तो मैंने आपको दे दिया, तो क्यों ना फिर से हम उसी एग्जाम्पल की तरफ दोबारा चलते हैं। जी हाँ, Red Rooms की तरफ फिर से चलते हैं। जी हाँ, अब तक आपको यहाँ समझ आ चुका होगा कि एक Red room वो जगह है जहाँ पर एक हेल्पलेस बंदे को किडनैप करके लाया जाता है, बैठाया जाता है, उसके ऊपर पहले torture किया जाता है, बाद में उसका मर्डर कर दिया जाता है और इन सब के बदले डोनेशन इकट्ठा किया जाता है और ये सारा काम internet पर लाइव स्ट्रीम किया जाता है। तो अब सवाल उठता है कि क्या इस दुनिया में आज भी Red Rooms बचे हुए हैं, क्या आज भी हम उनको ज्वाइन कर सकते हैं? तो इसके बारे में मैंने बहुत रिसर्च किया और यकीन मानिए मुझे जितनी भी साइटें मिली वो सिर्फ और सिर्फ स्कैम थी। जी हाँ, जब आप इन साइटों की गहराइयों में जाएंगे तो आपको वहाँ पर एक अफवाह चलती हुई दिखाई देगी और वो अफवाह ये है कि ये साइटें जो हैं पिछले पचास सालों से चल रही हैं। पचास सालों से, सोचकर देखिए, पचास सालों से दुनिया में internet ही नब्बे के दशक में आया था। इन सब साइट्स को देखते हुए यकीन मानिए मुझे तो ये सब Red room वगैरह सब कुछ फेक लगा। इस बात में कोई शक नहीं कि अगर लोगों की हम पहचान छुपा दें, जो कि dark web पर असल में होता है, तो वो लोग कोई भी गलत काम करने से पीछे नहीं हटेंगे। जी हाँ, ये बात तो सच है, लेकिन हमें उन लोगों को ढूंढने के लिए dark web पर जाने की ज़रूरत नहीं है, वो लोग हमारे आम internet पर भी मौजूद हैं। और ऐसे ही एक Red room को सर्च करते हुए मैं जो गूगल पर ही सर्च कर रहा था, एक ऐसी साइट पर पहुंचा जो ये क्लेम कर रही थी कि वो भी कुछ ही देर में एक Red room को स्ट्रीम करने वाले हैं। ये देखकर मुझे बहुत हैरानी हुई कि यार ये जो साइट है वो खुल्लम खुल्ला इतना सब कुछ क्लेम कर रही है कि वो अब Red room को स्ट्रीम करेंगे, वो भी आम internet पर, जबकि उनकी आईपी वगैरह को तुरंत ट्रेस किया जा सकता है। लेकिन अब आगे देखते हैं उस साइट में क्या हुआ। पहले तो मेरे दिमाग में चल रहा था कि ये साइट पूरी तरह से नकली है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला, और तभी मैंने उसके लिंक पर क्लिक कर दिया और यकीन मानिए लिंक पर क्लिक करते ही वहाँ एक वीडियो की बफरिंग चालू हो गई। और मुझे यहाँ हैरानी इस बात की हो रही थी कि एक Red room की वीडियो को आम internet पर कैसे डाल दिया गया, कैसे यहाँ स्ट्रीम किया जा रहा है। खैर, उस वीडियो के अनुसार वहाँ एक कमरा था और उस कमरे में बीच में एक बेंच डाला हुआ था और उस बेंच के ऊपर एक महिला को बांध कर लेटाया गया था। और तभी वहाँ पर एक हट्टा कट्टा आदमी आया और उस आदमी ने इस महिला को बहुत गंदे तरीके से torture करना शुरू कर दिया। जी हाँ, वो इस महिला को वही torture करने के लिए प्लास, आरे, चाकू, कैंची वगैरह का सहारा ले रहा था और देखते ही देखते उस महिला का खून पूरे कमरे में फैल गया। ये सब torture करने के बाद वो आदमी उस कमरे से बाहर निकल गया, लेकिन तभी वो कुछ ही देर में वापस आया और यहाँ जो मेरा शक था, जो स्टार्टिंग में शक था, और वो अब यहाँ तक आते आते सच हो चुका था। जी हाँ, वो आदमी जैसे ही वापस आया उसने कैमरे को ऊपर की तरफ, छत की तरफ घुमा दिया और खुद उस महिला के पास जाकर ऐसा प्रिटेंड किया कि उसने उस महिला को बीच में से काट दिया है। अब आप यहाँ मुझे कहेंगे कि मुझे वो वीडियो असली क्यों नहीं लगी, तो असल में जो लोग असल dark web वाले Red Rooms को देखकर आए थे उन्होंने वहाँ कमेंट किया हुआ था कि असल Red Rooms में जो सब कुछ होता है वो सब कैमरे के आगे होता है, ऊपर छत को नहीं दिखाया जाता, सिर्फ कैमरे को दिखाया जाता है। और यहीं पर मैं समझ गया कि ये वीडियो पूरी तरह से फेक है। जैसे ही कैमरा ऊपर हुआ, उस महिला ने पूरी तरीके से चिल्लाना शुरू कर दिया, क्योंकि उसको ये दिखाना था कि उसे बहुत दर्द हो रहा है, उसे torture किया जा रहा है। और अब आपको यहाँ लग रहा होगा कि Red room से ज़्यादा खतरनाक इस दुनिया में क्या ही होगा। तो यकीन मानिए, Red room से ज़्यादा खतरनाक वो लोग हैं जो इन्हें देखते हैं। जी हाँ, उनके कमेंट्स पढ़ने के बाद मुझे ऐसा लगा कि इनसे गंदे इंसान या फिर इनसे निर्दयी लोग इस दुनिया में क्या ही होंगे। Red room वाले लोग तो चलो पैसा कमाने के लिए ये सब करते हैं, चाहे वो किसी की जान ही ले रहे हों, है तो सब ये कुछ गैर कानूनी ही, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, मैं तो सिर्फ आपको इसके बारे में बता सकता हूँ। पर उन लोगों का क्या जो इसे देखते हैं और उसमें पैसा डोनेट करते हैं, और यकीन मानिए उनके कमेंट्स कुछ ऐसे होते हैं जो किसी भी इंसानियता की हद को पार करने वाले हैं। जी हाँ, किस तरीके से torture करवाने के लिए वो अपना पैसा लगाने को भी तैयार हैं। वो इस तरह के torture को बहुत ज़्यादा एंजॉय करते हैं, बार बार कमेंट्स करेंगे कि ये करो वो करो ये करो वो करो, पर ये सब क्यों? और रही बात उस महिला वाली वीडियो की जो अभी अभी मैंने आपको बताई थी, वो सिर्फ एक शो था। जी हाँ, बाद में उन दोनों लोगों ने, उस महिला ने भी और उस आदमी ने भी कैमरे के ऊपर आकर अपनी सफाई दी। और यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि आम internet पर तो आपको Red Rooms कभी नहीं मिल सकते। जी हाँ, आप चलते हैं एक और तरह के Red Rooms पर जिनके बारे में आपने कभी ना कभी ज़रूर सुना होगा। जी हाँ, मैं यहाँ बात कर रहा हूँ आईएसआईएस आतंकवादी संगठन की। जी हाँ, आपने उनके बारे में ज़रूर सुना होगा या फिर उनकी वीडियोस को देखा होगा जिसमें वो लोगों को पकड़कर उनका गला वगैरह काट देते हैं। तो क्या आपको पता है कि वो लोग जो उनका गला काटते हैं उसकी वीडियो को भी dark web के Red Rooms में लाइव स्ट्रीम किया जाता है? जी हाँ, dark web पर ऐसे बहुत सारे फॉरम्स भरे हुए हैं जहां पर इस तरह की वीडियोस को लाइव स्ट्रीम किया जाता है। इसमें भी लोगों से पहले काउंटडाउन किया जाता है और उस काउंटडाउन में लोगों से चंदा इकट्ठा किया जाता है और एकदम से तुरंत आकर बिना कुछ torture किए सीधा गला काट दिया जाता है, जो उनकी आम रूटीन है। और अब आ जाता है Red room का असल सच। तो जो लोग इन चीज़ों को ढूंढते हुए dark web पर गए, उन्होंने कहा कि ये सब कुछ फेक है, Red room वगैरह कोई चीज़ इस दुनिया में मौजूद ही नहीं है, क्योंकि वहाँ पर आपको फोरम्स तो बहुत सारे मिलेंगे। जी हाँ, फोरम्स तो बहुत सारे मिलेंगे, पर जैसे ही वो उनमें पैसा भी डालते हैं और उनका वेट करते हैं, वो काउंटडाउन शुरू होता है और जैसे ही वो काउंटडाउन ख़त्म होता है वो साइट ही पूरी की पूरी ऑफलाइन हो जाती है। जिसका मतलब ये है कि Red room चाहे वो आम internet के हों या फिर dark web के, ये सब कुछ फेक है। इसके बारे में लोग बहुत सारी बातें बताते हैं, लेकिन किसी के पास भी इससे जुड़े कोई पक्के सबूत मौजूद नहीं हैं। तो क्या ये सिर्फ एक अफवाह है? और अगर आप इस वीडियो को देखने के बाद Red Rooms के बारे में गूगल पर सर्च करने वाले हैं तो यकीन मानिए आप अपना सिर्फ टाइम वेस्ट ही करेंगे और फालतू की चीज़ें पढ़कर जो दिमाग खराब होगा वो अलग। अब कुछ लोग कहेंगे कि हमें तो आम internet पर नहीं देखना, हम तो जाकर dark web पर ही ढूंढेंगे। तो मैं आपको पहले ही अपनी दो वीडियोज़ में बता चुका हूँ कि हमें dark web क्यों नहीं चलाना चाहिए। ये पूरी तरह से एक illegal काम है, आप इसको चलाने की कोशिश भी ना करें। और अगर आपके आसपास भी कोई इसे चलाता हो जो ये प्रिटेंड करता हो कि वो dark web वगैरह चलाता है तो आप उसकी तुरंत पुलिस में रिपोर्ट कर सकते हैं या फिर आप उसे खुद ही समझा सकते हैं कि ये सब करना बहुत ही गैरकानूनी काम है। मैंने आपको ये बातें सिर्फ और सिर्फ educational तरीके से बताई हैं, मतलब कि मेरा कोई मकसद नहीं है कि मैं आपको इसके बारे में या फिर ये सब चीज़ें ढूंढने के लिए प्रेरित करूं। मैं मैं सिर्फ आपको एक education के लिए बता रहा हूं ताकि आपको सब कुछ पता होना चाहिए कि दुनिया में क्या-क्या चलता है, बजाय आप इससे प्रेरित होने के आप सिर्फ इससे जानकारियाँ लें। और रही बात Red Rooms की, तो अगर आप गूगल पर भी इसके बारे में सर्च करेंगे तो वहाँ पर भी आपको सुनी सुनाई बातें ही मिलेंगी। जी हाँ, मैंने आपको बताया, आप जाकर आगे चार लोगों को बताएंगे, वो चार आगे औरों को बताएंगे, तो ऐसे बात जो मैंने बताई है वो लास्ट वाले बंदों तक वो बात नहीं पहुंचेगी, वो बिल्कुल टूट जाएगी, मरोड़ तरोड़ कर वहाँ तक पहुँचेगी। और अगर आपको internet पर कहीं पर भी ऐसे कोई फोरम मिले जो इस तरह की बात को क्लेम कर रहा हो कि वो अभी Red room को स्ट्रीम करने वाले हैं, तो आप तुरंत उस फोरम को रिपोर्ट कर दें, बजाय वहाँ पर अपना पैसा लगाने के, क्योंकि इस तरह की साइट्स और फोरम्स सिर्फ और सिर्फ पैसा ठगने के लिए बनाए जाते हैं। ऐसे लोग चाहे वो फिर आम internet पर हो या फिर dark web पर, सिर्फ और सिर्फ मासूम लोगों को ठगने की फिराक में रहते हैं। और मुझे तो कोई ऐसे एविडेंस Red Rooms के नहीं मिले, अगर होंगे तो भी वो हमारे सामने कभी नहीं आएंगे, क्योंकि ऐसे काम को कभी पब्लिकली नहीं किया जा सकता। खैर, पिछली वीडियो का शाउट आउट शंकर खातीवादा को and comment pick me to get a shout out in next video. आपको ये वीडियो कैसे लगी कमेंट्स में वो भी बता दें। मिलते हैं अगली वीडियो में, ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।